फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के सभी छात्रों का एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन, ये सवाल सभी छात्रों के जहन में है। और बार बार आप लोग के पिछले दो दिनों से यही सेम मैसेज इंस्टा से लेकर यूट्यूब के कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ कमेंट सेक्शन में आते हैं कि सर AKTU के एग्ज़ाम के बारे में वीडियो बनाइए और बताइए सारी चीज़ें डिटेल में। इसके अलावा थर्ड ईयर और फाइनल ईयर के जो भी छात्र हैं उनका रिजल्ट कब तक आएगा, क्योंकि उन्होंने आठ सेमेस्टर का एग्ज़ाम तो ऑफलाइन दे दिया और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम भी शुरू हो चुके हैं। तो सवाल उठता है भाई रिजल्ट कब तक आएगा, फरवरी में आएगा या फिर मार्च में आएगा या फिर डिले होगा, ये सारी चीज़ें इसी वीडियो के अंदर मैं कवर करने वाला हूँ। तो वीडियो के भी पार्ट को स्किप या मिस मत कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, नीचे देखिए लाल कलर का बटन दिख रहा होगा, उसे प्रेस करके हिट कर दीजिए और हमारे साथ जुड़ जाइए ऐसे ही पल पल की न्यूज़ पाने के लिए। तो चलिएगा इस वीडियो को सबसे पहले हम बात करेंगे थर्ड ईयर और फाइनल ईयर के रिजल्ट के बारे में। तो गाइज आप लोग का प्रैक्टिकल एग्जाम शुरू हो चुके हैं, आप कमेंट करके बताइए कि आपका प्रैक्टिकल एग्जाम शुरू हुआ या फिर नहीं, या फिर खत्म हो चुका है। इसके अलावा देखिए रिजल्ट को लेकर यही जानकारी सामने निकल के आई है कि रिजल्ट अभी ये जो है वो फरवरी तक आने की संभावनाएँ नहीं है, यानी कि फरवरी लास्ट में भी नहीं उम्मीद है, मार्च के पहले सप्ताह में आपका रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि कोविड के कारण जो भी विश्वविद्यालय है वो बंद चल रहा है और ऑफलाइन प्रक्रियाएं बंद हैं, इसलिए थोड़ा बहुत डिले हो सकता है। तो इस चीज़ को आप मैनेज कर सकते हैं, महीने डेढ़ महीने, इससे ज़्यादा डिले नहीं होगा। हाँ मान के चलो फरवरी लास्ट या फिर जनवरी के, सॉरी फरवरी लास्ट या फिर मार्च के पहले सप्ताह में रिजल्ट घोषित किया जा सकता है, अभी के डाटा के हिसाब से, अभी के जानकारी के हिसाब से। इसके अलावा जब भी कोई अब ऑफिशियल न्यूज़ आएगी हम वीडियो के माध्यम से आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। अब चलिए थोड़ा सा फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के online exam पर बात करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जांच बढ़ी तो बढ़ गए मरीज। जी हाँ, एक दिन में दो लाख बयासी हज़ार नए संक्रमित जो हैं वो मामले सामने निकल के आए हैं। नौ महीने पहले यह स्तर था, काफ़ी ज़्यादा संक्रमित लोग जो हैं वो सामने निकल के आए हैं और आखिरी बार सोलह मई 2021 को आए थे इतने ज़्यादा केसेस। तो स्थिति एक बार फिर से असामान्य देखने को मिली है और चार दिन बाद एक लाख से कम एक्टिव केस यूपी में सामने निकल के आया है। इसके अलावा आपको बता दूँ कि अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर भी रोक। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, इसके पीछे क्या लॉजिक है, इस चीज़ को मैं समझाना चाहता हूँ कि भाई अभी 20 जनवरी 22 जनवरी को ये हाल है कि तीन लाख के लगभग केसेस भारत में आ रहे हैं एक्टिव केसेस पिछले 24 घंटे में। तो फरवरी तक स्थितियां और असामान्य होने की उम्मीद है, यानी कि स्थितियां और बद से बदतर होने की उम्मीद है। और ऐसे में online exam ही एक ऑप्शन है। ऊपर से नए बीसी साहब यानी कि प्रदीप मिश्रा सर ने क्या कहा है इस चीज़ को मैं आपको बता दूं। उन्होंने साफ साफ कहा है कि हम ऑफलाइन एग्ज़ाम के विकल्प को नहीं देखेंगे, हम online exam के विचारों की तरफ रुख करेंगे। इसके अलावा छात्रों की स्वास्थ्य और उनका भविष्य हमारे लिए प्राथमिकता पे है। तो पुराने बीसी ने जो गलती की थी वो गलती नए बीसी साहब नहीं करने वाले हैं, हूबहू वो जानते हैं। तो आप लोग बिल्कुल अपनी पढ़ाई लिखाई को प्लीज़ कंटिन्यू रखिए और मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम होगा और ऑफलाइन एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कीजिए।
गाइस आप टेंशन फ्री
बहरहाल उम्मीद तो online exam के हैं। अब लगता है भाई ऑफिशियल नोटिस कब तक जारी होगा, सवाल उठता होगा। तो गाइस जब भी ऑफिशियल नोटिस जारी होगा हम वीडियो के माध्यम से आपको सबसे पहले इन्फॉर्म करेंगे। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा और इसी वीडियो को दोस्तों में शेयर कीजिएगा। गाइज एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि ऑफलाइन एग्ज़ाम के चांसेस जो हैं वो बेहद कम हैं और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, इसके पीछे कई सारे वजह हैं, सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर कट में बताऊँ तो यहाँ पे देखिए लखनऊ यूनिवर्सिटी हो या फिर इंटीग्रल जो भी यूनिवर्सिटीज़, वहाँ पे एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन्ड हुआ है और स्थगित परीक्षाएँ सबसे पहले होंगी। लखनऊ विश्वविद्यालय के समक्ष परीक्षाओं पर समय पे कराना एक बड़ी जिम्मेदारी होगी। गाइस यूजीपीजी में आर्टिकल दिखा रहा हूँ, इस चीज़ को आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हो। मैं वीडियो को बेवजह लंबा नहीं करना चाहता, इसलिए इन सारी चीज़ों को वीडियो में डिस्कस नहीं करूँगा, लेकिन हाँ स्क्रीन इसी पे रहेगा तो आप इसे पाज करके भी पढ़ सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं, छात्रों का ये भी सवाल है कि सर एग्ज़ाम मान लीजिए ऑनलाइन होगा, एग्ज़ाम कब से होगा? तो गाइस एग्ज़ाम देखिए AKTU ने कहा था पहले सर्कुलर जारी करके कि फरवरी के यानी कि फरवरी के लास्ट वीक में इन्होंने ये बातें कही थी। तो इंतज़ार कीजिए, अगले 10 दिन में 12 दिन में कोई ना कोई ऑफिशियल अपडेट आ जाएगी। बहरहाल मुझे उम्मीद है कि अगर फरवरी में एग्ज़ाम हुआ तो आपका एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन होगा, और एग्ज़ाम अगर मार्च में हुआ यानी कि पोस्टपोन्ड हुआ तो एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन होने के चांसेस हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूँ सिक्सटी और फोर्टी रेशियो जो है वो अभी भी कायम है। आने वाले दिनों में क्या अपडेट होती है, आपको क्या मतलब आपको क्या एग्ज़ाम चाहिए, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले कमेंट करके बताइएगा कि एग्ज़ाम आपको ऑनलाइन चाहिए या फिर ऑफलाइन, क्या आपके लिए उचित होगा। दूसरा थर्ड ईयर और फाइनल ईयर के छात्र कमेंट करके बताएंगे कि आपके यहाँ वाइवा स्टार्ट हुआ या फिर नहीं। सारी चीज़ें आप कमेंट कर सकते हैं, मैं सारे डाटा को एनालाइज करूंगा, आपके सारे कमेंट्स को पढ़ूंगा। तो चलिए guys, thanks for watching Prakash EDUTECH. Don't forget to subscribe and press bell icon for latest information. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।